नमस्कार दोस्तों आपका हमारे चैनल पर स्वागत है इसलिए सासुमा ने तीनों बहु को तुरंत अपनी कमरे में बुलाया मैं कई दिनों से देख रही हूँ तुम तीनों अलग अलग सारे काम कर रही हो ये सब नहीं चलेगा तीनों को मिलकर ही काम करना पड़ेगा सास की बात सुनकर एकदम से बड़ी बहु बोल उटती है नहीं ममी जी मैं इन दोनों के साथ कुछ नहीं कर सकती मैं इस घर की बड़ी बहु हूँ फिर भी ये मेरा कहना बिलकुल भी नहीं मानती अरे जठानी जी जान बुझकर मुझे डबल काम करवाती है आप ममी जी इन दोनों को लगता है कि मैं छोटी हूँ तो इनके पैरों तले तब जाओंगी लेकिन नहीं मेरा भी उतना ही अधिकार है जितना इन दोनों का है बड़ी आई दोनों मेरी चुगली करने के लिए मुझे क्या कम समझ रखता है तीनों बहूं एक दूसरे से बहस करने लगती है और सास दोबारा ये देख कर टेंशिन में आ जाती है और सबसे कहती है चुब हो जाओ अपसे तुम तीनों सारे काम एक साथ करोगी आख बंद करके एक दूसरे की बात सुनोगी तुम तीनों इस बात को गाठ बंद लो वरना अगली छुट्टियों में तुम्हारा अपना माई के जाना कैंसिल सास की बाते सुनकर डर के मारे तीनों हामी भर देती है जी ममी जी मैं समझ गई हाँ ममी जी जैसा आप कहें आप जो गहेंगी मैं वही करूंगी तीनों बहु सास की बात को गाठ बान लेती है और वादा करती है कि आपसे सारे काम वो तीनों एक साथ मिलकर ही करेंगी ये सब देखकर सास खुश हो जाती है और वहाँ से चली जाती है नीचे जाकर वो देखती है कि घर में शर्माजी आये हुए होते हैं सास जोर से आवाज लगा कर कहती है आरब बहु ज़रा चाय बना कर तो लाना शर्माजी आये है सास की बात सुनकर तीनों बहु तुरंद किचन की और भागती है और चाय बनाना शुरू कर दीती है मुझे तो एक दम मसाले वाली कड़क चाय पसंद है तो हम शर्माजी के लिए मसाले वाली चाय ही बनाएंगे आरा नहीं दीदी गर्मी के मौसम में मसाला चाय कौन पीता है मैं तो शर्माजी के लिए इलाइची वाली चाई ही बनाऊंगी ये कैसी बात कर रही है आप दोनो मेरी मम्मी ने सिखाया है कि मेमान को ज्यादा दूद और शक्कर वाली चाई देनी चाहिए वना वो घरवारों को कंजू समझते हैं तो मैं तो शर्माजी को ऐसी ही चाह दूँगी तीनो बहुएं अपने अपने तरीके से चाह में शक्कर, मसाला, पत्ती सब डाल देती है उबलने के बाद तीनों मिलकर चाह बाहर लेकर जाती है और शर्माजी और सासुमा को देती है चाई पिने के बाद शर्मा जी सासुमा को देखकर शर्मा जाते हैं और शर्मिंदा मैसुस करते हैं कि आखिर उन्होंने चाई पिने के लिए हामी क्यों भरी सासुमा भी चाई पिना शुरू करती है और कहती है अरे, बहु यह कैसी चाय बनाई है, चाय है या मीठे दोट की बासुन दी हाँ, चाय अच्छी नहीं लगी क्या, कुई बात नहीं, हम पराठा बनाकर लाते हैं, चलो चलो अंदर हाँ हाँ चलो, हाँ आती हूँ मैं भी नहीं नहीं मेरा पेट चाही नहीं चौपट कर दिया वही काफी है पराठे से पोपट नहीं करवाना मैं तो चलता हूँ शर्मा जी चुप चाप पतली गली से निकल जाते हैं अगले दिन सास बहूं से कहती है अरे बहू जाओ जाके उपर के गेस्ट हास की सफाय कर दो कल हमारे यहां मेरे दूर के रिष्टदार आने वाले हैं तो पूरे कमरे को चमका देना समझी तीनों बहु सास के बात को मान कर उपर सफाय करने चली जाती है और तीनों कमरे की सफाय चालू करतेती है बड़ी बहु मकडी के जाले साफ करती है तो बीच वाली जारू लगाना और छोटी वाली सर्फ डाल कर जमीन धुना शुरू करतेती है आरे दीदी जिठानी जी अभी मैंने पूरी फर्ष्थ होई और आप फिर से दूल नीचे गिरा रही है और मजली जिठानी जी आप भी न जाडों की दूली यहां छटक रही है आरे तीरों को साफ करना है एक साथ सफाई करते हैं ना अरे वही तो हम साथ साथ है घर साफ साफ है तीनों बहु ऐसे ही काम में उलज जाती है और दो घंटे तक एक ही कम्रे के सफाई करती रहती है बहुत तेर से अपनी बहुँ को ना देखने की कारण सास उपर कमरे में उन्हें देखने जाती है लेकिन कमरे में घुस्ती ही वो गिली फर्ष पर फिसलने की कारण नीचे गिर जाती है ओरी मुरी मैया, खटी मरोड के रखती, आए मेरी तो कमरी तूट गई रहे तीनों बहुए सास को उठाती है और बिस्तर पिसला देती है और तीनों बहुए एक साथ सास के हाथ को दबाना शुरू कर देती है मा की तो चीखी निकल जाती है और नतीजा ये होता है कि सास के बचे हुए शरीर में भी दर्द उठ जाता है हाई राम ये क्या कर दिया तुम तीनों ने अरे मेरे तो किस्मती भूटी है कि तुम जैसी बहुए मुझे मिली ए बगवान पुरे शरीर में दर्द बढ़ गया है अब तो पता नहीं कि चल भी पाऊंगी या नहीं माफ करो मुझे गल्दी हो गई मुझसे कि तुम तीनों को एक साथ काम करने के लिए बोला सोचा था तीनों मिलके अच्छे से काम करेगी लेकिन बड़े बुजर्ग सही कहते थे कि तीन थी गाड़ा काम भी गाड़ा तुम लोगों ने ये बात ना आज साबित करके दिखा दी तुम तीनों को तो समझाना याने मानों भैस के आगे भी नबजाना है तुम है अकेले अकेले काम करना है ना तो अपसे तुम अकेले ही अपना अपना काम करो तीनों बहुए वहाँ से जाने लगती है अरे कहा जा रही हो आपी ने तो कहा कि अपना अपना काम करो तो मुझे मुलताने मिट्टी लगानी है आरा मुझे भी तो नेल पॉलिश लगानी है मुझे ना मेंदी लगानी है सास अपना सर पेट लेती है और कहती है आरा मुझे भी लगाना है कुछ क्या माजी, क्या माजी, क्या माजी तुम्हारे घरवालों को फोन, तुम्हारी हरकते बताने के लिए अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो, तो कृप्या लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना न भूले और हाँ, बेल आइकन दबाएं ताकि आप हमारी नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले पासकें धन्यवाद